आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। छियालीस गेंदों पर एक सौ उनतीस रन की साझेदारी बनी जीत की वजह। गिल ने कर दिया कमाल, लगा दिया धमाकेदार शतक। क्रिस जॉर्डन की गलती से हारी मुंबई इंडियंस। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। छठे नंबर के बल्लेबाज ने मचाया तहलका, सिर्फ चौंतीस गेंदों पर ठोका हाहाकारी शतक। जी हाँ, भारत में भले ही शुभमन गिल के शतक की चर्चा हो, लेकिन जो शतक इंग्लैंड ने में लगा है वो गिल वाले से कहीं ज्यादा तूफानी है। वो टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास चौथा सबसे तेज शतक है। जी हाँ, इस बात कर रहे हैं शॉन एबट के बल्ले से निकले करारे शतक की। इंग्लैंड से खेला जा रहा T twenty league Vitality blast blast में ऑलराउंडर शॉन एबट ने मुश्किल वक्त में आकर अपनी टीम के लिए शतक जड़ा। जी हाँ, मुकाबला सरे और कटे के बीच था। इस मैच में सरे पहले बैटिंग करने उतरे। ऑस्ट्रेलिया ऑलराउंडर शॉन एक्ट भी सरे की टीम का हिस्सा थे। टॉप ऑर्डर ने नंबर से एक लेकर नंबर पाँच तक ऐसे ऐसे बल्लेबाजी भरे पड़े थे कि शॉन एक्ट एबट के लिए ज्यादा कुछ कर दिखाने की उम्मीद कम ही थी। जी हाँ, टॉप ऑर्डर फेल, फिर दिखा छठे नंबर बल्लेबाज का खेल। जी हाँ, लेकिन सरे का टॉप ऑर्डर इस मैच में फेल हो गया। टॉप के पांच में से किसी भी बल्लेबाज ने, ने बीस रन का आंकड़ा भी नहीं छू पाया। नतीजा ये हुआ कि तेरहवें ओवर तक उसके स्कोर बोर्ड पर सौ रन भी नहीं जुड़े थे और पांच बल्लेबाज डग आउट में जाकर बैठे थे। जी हाँ, सरे के टॉप ऑर्डर के सरेंडर बोलने के बाद कैट की टीम को अपनी जीत लगभग पक्की दिखने लगी होगी, लेकिन उनके इस मंसूबे पर पानी फेरने का काम छठे नंबर के बल्लेबाज शॉन एक्ट ने किया। एक्ट ने क्रीज पर कदम रखते ही बल्ला घुमाना शुरू कर दिया और देखते ही देखते मैदान के हालत पलटने लगी। जी हाँ, शॉन एबट ने टी ट्वेंटी का चौथा सबसे तेज शतक जड़ा। शॉन एबट ने सिर्फ चौंतीस रनों पर अपना शतक पूरा किया, जो कि टी ट्वेंटी में जमाया चौथा सबसे तेज शतक है। इस मामले में उन्होंने एंड्रयू साइमंड्स के रिकॉर्ड्स की बराबरी की। टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक तीस गेंदों पर किस क्रिस गेल के नाम है, जबकि ऋषभ पंत के नाम बत्तीस गेंदों का पर जमाया दूसरा सबसे तेज शतक दर्ज है। एबट की फुल इनिंग इकतालीस गेंदों की रही, जिसमें उन्होंने एक सौ दस नाबाद रन बनाए, दो सौ अड़सठ से ज्यादा की स्ट्रीट टेंट से खेली। इस इनिंग में एबट ने ग्यारह छक्के और चार चौके लगाए। छियालीस गेंदों पर एक सौ उनतीस रन की साझेदारी बनी जीत की वजह। जी हाँ, एबट ने क्लार्क के साथ मिलकर छठे विकेट के लिए सिर्फ छियालीस गेंदों पर एक सौ उनतीस रन की पार्टनरशिप की, जिसका नतीजा ये हुआ कि सरे ने 20 ओवर में 223 रन बना दिए। अब कट के सामने 224 रन का पहाड़ जैसा लक्ष्य था, लेकिन विकेट के टीम 20 ओवर में सात विकेट पर एक सौ सत्तासी रन ही बना सकी और मुकाबला इकतालीस रन से हार गई। गिल ने कर दिया कमाल, लगा दिया धमाकेदार शतक। जी हाँ, दूसरी qualifier match Gujarat Titans Mumbai Indians के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जा रहा। बारिश के चलते मैच थोड़ा डिले हुआ। टॉस जीतकर मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। नतीजन पहले बैटिंग के लिए गुजरात टाइटंस मैदान पर उतरी। शुभमन गिल ने इस मुकाबले में शानदार शतक लगा दिया। खबर लिखे जाने तक गिल ने 117 रन बनाकर खेल रहे हैं आईपीएल के एक सीजन में सबसे ज्यादा शतक। Virat Kohli RCB 2016, Jos Buttler RR 2022, Shubman Gill JT 2023। इससे पहले 9 रन बनाने ही गिल ऑरेंज कैप के रेस में नंबर एक पर आ गए। उन्होंने का फाफ डू प्लेसिस को पीछे छोड़ दिया। फाफ ने 14 लीग मैचों में एक सौ तिरपन दशमलव अड़सठ के स्ट्राइक रेट से 730 रन बनाए थे। वहीं इस मैच में आने से पहले गिल ने नाम 15 मैचों में सात सौ बाईस रन थे, मगर अब वह डू प्लेसिस से आगे हो चुके हैं क्योंकि फाफ की टीम अब टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है। क्रिस जॉर्डन की गलती से हारी मुंबई इंडियंस, साथी खिलाड़ियों को बीच मैदान में कर दिया चोटिल। जी हाँ, गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस के बीच खेले गए दूसरे qualifier match Gujarat Titans team में मुंबई इंडियंस को मात देकर बासठ रन से शानदार जीत दर्ज की है। इस मुकाबले में जीत दर्ज करने वाले गुजरात टाइटंस टीम लगातार दूसरी बार आईपीएल के फाइनल में पहुंच गई है, जबकि हारने वाली टीम मुंबई इंडियंस का इस टूर्नामेंट में सफर यही थम गया है। अपनी गलती से हारी मुंबई इंडियंस। जहां इस मुकाबले में मुंबई को मिली हार का कारण खुद मुंबई की खराब फील्डिंग और क्रिस जॉर्डन की एक बड़ी गलती रही। दरअसल पहली बारी के दौरान सब गुजरात बल्लेबाज कर रही थी, तो इस बीच ओवर खत्म होने के दौरान एक तरफ से क्रिस जॉर्डन और दूसरी तरफ से ईशान किशन चल कर आ रहे थे। दोनों का ही ध्यान सामने की तरफ नहीं था। फिर वजह है क्रिस जॉर्डन की कोहनी सीधे ईशान किशन की आंखों पे जा लगी। जी हाँ, इससे चलते ये चोट इतनी ज़्यादा थी कि ईशान किशन दूसरी पारी में बैटिंग करने के लिए मैदान भी में भी नहीं आए, जिसका नतीजा ये रहा कि किशन की जगह विष्णु विनोद के विकेट कीपिंग की तो दूसरे पारी में किशन की जगह बल्लेबाजी करने के लिए नेहल वढेरा आए, जो सिर्फ तीन गेंदों में चार रन बनाकर आउट हो गए। गिल को जीवनदान देना पड़ा भारी। जी हाँ, वहीं इस मुकाबले की पहली पारी में गुजरात के इनफॉर्म बल्लेबाज शुभमन गिल ने इस सीजन में अपना तीसरा शतक लगाते हुए टीम का स्कोर दो सौ तैंतीस रन तक पहुंचाया है। शुभमन गिल ने इस मैच में साठ गेंदों में एक रन की पारी खेली है, जिसमें उन्होंने 10 छक्के और 4 चौके भी जड़े। हालांकि गिल इस बड़ी पारी की वजह से खुद मुंबई के दो खिलाड़ी रहे। दरअसल शुभमन गिल जब बल्लेबाजी कर रहे थे तो क्रिस जॉर्डन की एक गेंद पर टिम डेविड ने कैच छोड़ दिया। इसके बाद ईशान किशन ने गिल के स्टॉपिंग का मौका छोड़कर उन्हें दूसरा जीवन दान दिया, जिसके चलते शुभमन गिल ने अपने अर्धशतक के बाद ऐसे तूफानी पारी खेल ली कि उनके बल्लेबाजों के सामने मुंबई के सारे गेंदबाज बेबस नजर आए। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हो। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हो W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.